Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, CTET July 2024 को टारगेट करते हुए हमने क्लासेस शुरू कर दी हैं और आज की क्लास ये आपकी सीडीपी की फर्स्ट क्लास होगी। ठीक है, एसएसटी की क्लासेस हमारे दूसरे चैनल पर चल रही हैं, आप वहां से उनको देख सकते हैं और यहाँ पे भी हमने, अ, ये क्लासेस शुरू कर दी हैं। और आज के क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। जिस तरीके के क्वेश्चंस, अ, अब एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं वही क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे। तो एक से बढ़कर के एक सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। और यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है, क्योंकि एक एक क्वेश्चन को हम लोग विधिवत तरीके से समझेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन कहता है विकास डैश से डैश की ओर बढ़ता है, यानी कि जो डेवलपमेंट है वो किस तरीके से चलता है। वो सिर से पैर की तरफ होता है या जटिल से सरल की तरफ चलता है, बाहर से केंद्र की तरफ होता है या विशिष्ट से सामान्य की तरफ होता है। प्यारे दोस्तों, जो विकास है ये जटिल से सरल नहीं होता। विकास हमेशा सरल से जटिल की तरफ चलता है, यानी कि सिंपल टू कॉम्प्लेक्स चलता है। सर कैसे? देखिए, जो छोटा बच्चा होता है जब वो स्कूल जाता है तो उसको पहले क्या सिखाया जाता है? पहले उसको छोटा से अनार, बड़ा से आम सिखाया जाता है, फिर धीरे-धीरे उसको वर्णमाला सिखाई जाती है, फिर उसको दो अक्षर वाले शब्द, फिर तीन अक्षर वाले शब्द, चार अक्षर वाले शब्द, फिर उसको मात्राओं का प्रयोग सिखाया जाता है। यानी कि ये सरल टू जटिल चलते हैं हम लोग, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स चलते हैं। ठीक है, तो बच्चे का विकास क्या होता है? सिंपल टू कॉम्प्लेक्स होता है। पहले बच्चा सरल चीज़ों को करना सीखता है, आप भी पहले सरल क्वेश्चंस को हल करना सीखते हैं, फिर धीरे-धीरे आपको कठिन क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, हमेशा जो विकास है वो सरल से जटिल की तरफ चल, अ, चलेगा, जटिल से सरल नहीं चलेगा। ओके, ये ऑप्शन आपका गलत हो गया। विकास हमेशा केंद्र से बाहर की ओर होता है, बाहर से केंद्र की तरफ नहीं होता। यानी कि हमारे केंद्र से, हमारी जो रीढ़ की हड्डी होती है, यहाँ, यहाँ से, अ, बिल्कुल केंद्र से बाहर की तरफ हमारा विकास चलता है। अंदर, अ, इंटरनल पार्ट है, उसके बाहर, अ, आपका जो बॉडी है वो बाहर की तरफ डेवलप होती है। तो केंद्र से बाहर होता है, बाहर से केंद्र नहीं होता है, इसलिए ये भी ऑप्शन कट जाएगा। अगला है विशिष्ट से सामान्य, नहीं कभी नहीं। जो डेवलपमेंट है हमारा वो सामान्य से विशिष्ट चलता है, यानी कि जनरल टू स्पेसिफिक चलता है। इसका मतलब ये होता है कि पहले बालक कुछ सामान्य, कुछ सरल शब्दों को बोलना सीखता है, फिर धीरे-धीरे वो किसी वस्तु को उसके प्रॉपर नाम से जान लेता है, फिर सही वस्तु को सही नाम से बुलाना शुरू कर देता है। यानी कि पहले सामान्य तरीके से शब्दों को बोलता है, फिर वो किस वस्तु को क्या नाम दिया गया है, उसको हम क्या कहते हैं, उस नाम से उसको बुलाने लगता है, तो ये सामान्य से विशिष्ट हो गया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा हमेशा जो डेवलपमेंट है वो सरल से जटिल चलता है, जटिल से सरल नहीं चलता। ठीक है, केंद्र से बाहर चलता है, बाहर से केंद्र नहीं चलता। सामान्य से विशिष्ट चलता है, विशिष्ट से सामान्य नहीं चलता। और अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन कह रहा है कि विकास जो है वो सिर से पैर की ओर बढ़ता है। ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाते हैं। सिर से पैर की तरफ यह जो विकास होता है इसको नाम दिया गया है सेफेलोकॉडल, यानी कि मस्तकाधोमुखी। इसमें यह कहा गया है कि पहले बच्चे का सिर डेवलप होता है, फिर उसके जो हाथ हैं डेवलप होते हैं, बाकी धड़ डेवलप होता है, फिर लास्ट में उसके पैर डेवलप होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो हमारा फर्स्ट है वह राइट हो जाएगा। जो विकास है वो सिर से पैर की तरफ बढ़ता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके सामने है। प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान डैश समाजीकरण का प्राथमिक कारक है और डैश समाजीकरण का द्वितीय कारक है। देखिए समाजीकरण क्या होता है? समाजीकरण होता है सोशलाइजेशन, जिसमें हम दूसरे लोगों के साथ या समाज के साथ इंटरेक्ट करना, अंतःक्रिया करके सीखते हैं। ओके, समाज से हम लोग क्या, समाजीकरण में क्या आता है, हम लोगों से बोलना, उठना बैठना, किसके साथ कैसा व्यवहार करना है, सभ्यता संस्कृति, ये सब चीज़ें सोशलाइजेशन के अंतर्गत आती हैं। लेकिन उसमें भी अलग-अलग कारक हैं, प्राथमिक और द्वितीयक। प्राथमिक में क्या जाएगा भाई, समाजीकरण का प्राथमिक कारक क्या होता है? समाजीकरण का प्राथमिक कारक हमारा परिवार होता है, क्योंकि सबसे पहले हम चीज़ें अपने परिवार से ही सीखते हैं। भाई माता-पिता बालक के प्रारंभिक शिक्षक होते हैं, ठीक है, जिनसे बालक आचरण, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, नैतिक गुण, इनका ज्ञान प्राप्त करता है। ठीक है, तो सबसे पहले बच्चा कहाँ से सीख रहा है? अपने परिवार से सीख रहा है। तो परिवार जो है ये समाजीकरण का प्राथमिक कारक माना गया है। फिर बालक विद्यालय जाता है और विद्यालय जो है, विद्यालय में ही बालक का चहुमुखी विकास होता है, उसका सर्वांगीण विकास होता है। वहाँ पे विद्यालय जो है वो बालक के पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से जोड़ने में हेल्प करता है। और दूसरी बात है जो बाकी चीज़ें हैं, जैसे दूसरे लोगों के साथ कैसे रहना है, उठना है, बैठना है, खेलना, ये सब चीज़ें वो विद्यालय से सीखता है। तो विद्यालय जो है वो समाजीकरण का द्वितीय कारक माना जाता है। विद्यालय हो गया या जैसे आपका मीडिया हो गया, ठीक है, धार्मिक स्थल हो गए, आपकी लाइब्रेरी हो गई, किताबें हो गई, ये सभी सेकेंडरी में आ जाते हैं। परिवार हमारा प्राइमरी में आ जाता है। तो ध्यान रखिएगा, प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान परिवार प्राथमिक कारक होता है समाजीकरण का और विद्यालय द्वितीय कारक है। सिंपल बात हो गई, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन कहता है जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बच्चे किस अवस्था से वस्तु स्थायित्व को समझना आरंभ कर देते हैं। जीन पियाजे ने कितनी अवस्थाएं बताई हैं अपने सिद्धांत में? तो जीन पियाजे ने अपने सिद्धांत में चार प्रमुख जो है कि अवस्थाओं का वर्णन किया है। ये पहली है संवेदी गामक अवस्था, जिसमें जो समय होता है जीरो से दो वर्ष का होता है। दूसरे उन्होंने बताई है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था यानी कि प्री ऑपरेशनल स्टेज, इसमें बच्चे का जो समय दिया गया है दो से सात वर्ष है। तीसरी अवस्था मूर्त संक्रियात्मक यानी कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कितने से कितने साल तक होती है, सात से ग्यारह साल तक। और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज ये होती है ग्यारह से पंद्रह साल तक की। तो इनको आप चाहें तो नोट कर सकते हैं। ये जीन पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में चार अवस्थाएं बताई हैं कि जो बालक है वो इन चार अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। अब ये कहा गया है कि बच्चे, बच्चा इसमें से किस स्टेज में आकर के वस्तु स्थायित्व यानी कि ऑब्जेक्ट परमानेंस समझना शुरू कर देता है। तो वो स्टेज है हमारी सेंसरी मोटर यानी कि संवेदी गामक अवस्था। इसमें बालक आकर के, इस अवस्था में आकर के बालक जो है ऑब्जेक्ट परमानेंस को समझना शुरू कर देता है, यानी कि बच्चों में ये समझ डेवलप होने लगती है कि वस्तुओं का अस्तित्व तब भी रहता है जब हम उन्हें देख नहीं सकते, हम उन्हें छू नहीं सकते। ऐसा नहीं कि अगर हम चीज़ों को, वस्तुओं को छू नहीं सकते हैं तो वो चीज़ ही नहीं है, या अगर हम उस चीज़ को नहीं देख पा रहे हैं तो वो चीज़ है ही नहीं। अगर यहाँ पे बालक, अगर आप बच्चे की कोई चीज़ छिपा देते हैं तो वो उसको ढूंढने का प्रयास करता है और ढूंढ भी निकालता है। ठीक है, तो ये होता है ऑब्जेक्ट परमानेंस जो कि सेंसरी मोटर स्टेज में आकर के बच्चे के अंदर डेवलप हो जाता है। इतनी बात क्लियर होती है। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है लेव वाइगोत्स्की के अकॉर्डिंग शिक्षण अधिगम की निम्न में से कौन सी विधि जो है वो लर्निंग को प्रमोट करती है, अधिगम को बढ़ावा देती है? क्या वो निष्क्रिय अनुकरण है, पैसिव इमिटेशन? नहीं, पैसिव इमिटेशन कभी नहीं होगा, क्योंकि बच्चा जहाँ पे एक्टिव नहीं है, जहाँ पे वो खुद इन्वॉल्व नहीं है, वो अधिगम कभी बेहतर हो ही नहीं सकता। अधिगम वो बेहतर होता है जहाँ बच्चा खुद इन्वॉल्व होकर सीखता है, जहाँ बच्चा खुद एक्टिव है। ठीक है, यहाँ पे पैसिव की बात कर रहा है, इसलिए ये ऑप्शन हमारा पहले ही कट जाएगा। फिर है सहभागी अधिगम। सहभागी अधिगम में क्या होता है, कोऑपरेट लर्निंग इसको कहते हैं। इसमें छात्रों को, विद्यार्थियों को या तो जोड़े में बैठा दिया जाता है, नहीं तो छोटे-छोटे ग्रुप्स में बैठा करके फिर उनको क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं सॉल्व करने के लिए, कोई टॉपिक दे दिया जाता है चर्चा करने के लिए। इससे क्या होता है, बच्चा अपने विचार रखता है, अपनी बात रखता है, अपने तरीके से क्वेश्चन हल करता है, दूसरे भी उससे सीखते हैं। तो ये कोऑपरेट लर्निंग होती है जहाँ बच्चा एक दूसरे से भी सीखता है और जो है कि इससे अधिगम क्या होता है, प्रमोट होता है, इससे बच्चा अच्छा अधिगम कर सकता है। व्याख्यात्मक शिक्षण कभी भी बेहतर नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें टीचर आकर के अपनी एक्सप्लेन करते हैं, व्याख्या देकर के चले जाते हैं, इसमें बच्चा मात्र श्रोता बन करके बैठा रह जाता है, इसलिए ये भी ऑप्शन बेस्ट नहीं है। सबसे बेस्ट ऑप्शन जिसकी लेव वाइगोत्स्की की बात कर रहे हैं वो है सहभागी अधिगम यानी कि कोऑपरेट Learning. Option B is the right one in this question. Question number five कहता है बाल केंद्रित शिक्षा किसकी अनुशंसा करती है? Child centred education advocates for. देखिए, जो बाल केंद्रित शिक्षा होती है, बाल केंद्रित शिक्षा में शिक्षा का केंद्र बिंदु बालक होता है। इसमें सब कुछ बालक के अकॉर्डिंग चलता है। ओके, बालक की योग्यता कितनी है, बालक की क्षमता कितनी है, बालक किस क्षेत्र में रुचि रखता है, किस सब्जेक्ट में रुचि रखता है, उसके हिसाब से उसको शिक्षा दी जाती है। इसमें मानकीकृत पाठ्य पाठ्यचर्या नहीं होती, पुरस्कार और दंड का इस्तेमाल नहीं है। यहाँ पे व्यक्तिगत भिन्नताओं पर ध्यान दिया जाता है, क्योंकि बात हो रही है बाल केंद्रित शिक्षा की, क्योंकि हर बालक की योग्यता अलग होती है, क्षमता अलग होती है, रुचि अलग होती है, इंटरेस्ट अलग होता है। आपकी क्लास में कोई प्रतिभाशाली बालक है, कोई एवरेज बालक है, कोई मंदबुद्धि बालक है, ठीक है। और इसमें बच्चे से पर्सनली कांटेक्ट किया जाता है और पर्सनली उस पर ध्यान दिया जाता है। इसमें बालक की समस्या, अगर किसी बालक को कोई प्रॉब्लम है तो उसको उसको दूर करने के लिए पहले उसका निदान किया जाता है, यानी कि उस प्रॉब्लम्स के रीजंस तक पहुंचा जाता है, फिर उन कारणों को जड़ से ख़त्म करने का प्रयास किया जाता है, उसका उपचार किया जाता है, ठीक है। तो ये होती है बाल केंद्रित शिक्षा, जिसमें हम बच्चे की व्यक्तिगत भिन्नताओं पर ध्यान देते हैं, कौन बच्चा किस किस तरीके का है, किस किस तरीके से वो सीख सकता है, कौन से टीचिंग मेथड उसके लिए अप्लाई करना चाहिए, इसके हिसाब से, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी बेस्ट हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन कहता है हॉवर्ड गार्डनर के बुद्धि के सिद्धांत के अनुसार बुद्धि क्या है? बुद्धि के सभी बच्चों में एक समान स्तर होते हैं। इसके बारे में पहले थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ लीजिए। देखिए, गार्डनर का गार्डनर के बुद्धि सिद्धांत के अकॉर्डिंग जो है बुद्धि कई प्रकार की होती है। गार्डनर का जो बुद्धि सिद्धांत गार्डनर ने दिया है, ये कहते हैं कि बुद्धि कई प्रकार की होती है और व्यक्तियों के पास विभिन्न प्रकार की बुद्धि के विभिन्न स्तर भी होते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई एक ही प्रकार की बुद्धि हो और स्तर अलग-अलग हो, या स्तर जो है प्रकार अलग-अलग हो, स्तर एक ही है, नहीं, अलग अलग-अलग प्रकार की बुद्धि के अलग-अलग स्तर भी होते हैं। और बुद्धि का स्वरूप एकाकी नहीं होता, बहुकारकी होता है। कुल मिलाकर के हॉवर्ड गार्डनर ने नौ प्रकार की बुद्धि का वर्णन किया है। प्यारे दोस्तों, कितने? नौ प्रकार की बुद्धि का वर्णन किया है। जैसे सबसे पहले आपकी इसमें आती है भाषाई बुद्धि, जिसको हम लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंस भी कहते हैं। इस तरह की बुद्धि में वाक्यों या शब्दों को समझने की क्षमता अच्छी होती है। जिन व्यक्तियों के अंदर भाषाई बुद्धि अच्छी पाई जाती है उनकी भाषा पर पकड़ अच्छी होती है, शब्दों को शब्दों का क्रम वो बहुत अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे जो कवि लोग होते हैं उनके अंदर भाषाई बुद्धि बहुत बहुत अच्छी होती है, जैसे आपके डॉक्टर कुमार विश्वास हो गए, ठीक है। किस तरीके से शब्दों से खेल जाते हैं, किस तरीके से अपनी बात को रखते हैं, है ना, कितनी अच्छी पकड़ है उनकी लैंग्वेज पे, तो उनके अंदर ये भाषाई बुद्धि अधिक मात्रा में पाई जाती है ऐसे लोगों के अंदर। तार्किक गणितीय बुद्धि, जो तार्किक गणितीय बुद्धि होती है इसमें तर्क करने की क्षमता और जो मैथमेटिक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करने की क्षमता अच्छी होती है, यानी कि ऐसे लोग गणित में अच्छे होते हैं। स्थानिक बुद्धि जो होते हैं, स्थानिक बुद्धि जिन लोगों के अंदर अच्छी होती है, ये लोग मैप पर किसी भी स्थान को बड़ी आसानी से ढूंढ लेते हैं। शारीरिक गतिक बुद्धि, शारीरिक गतिक बुद्धि जो है, इस तरह की बुद्धि में व्यक्ति अपने शरीर की गति पर अच्छा कंट्रोल कर लेता है। जैसे कि आपके क्रिकेट के खिलाड़ी हो गए, किस तरीके से दौड़ते हैं, गिरते हैं, भागते हैं, कैच पकड़ लेते हैं, डाई मारते हैं, ये क्या है, ये उनको उनका अपनी गति, अपनी जो बॉडी है उनकी, उस पर कंट्रोल अच्छा है। हम अगर इस तरीके से कूद करके और नीचे गिर जाएंगे तो हड्डी पसली तोड़वा लेंगे, लेकिन उनकी बॉडी पर फ़र्क नहीं पड़ता, उनका कंट्रोल अच्छा है। सांगीतिक बुद्धि जो होती है, जिन व्यक्तियों के अंदर सांगीतिक बुद्धि सांगीतिक बुद्धि अच्छी होती है वो सिंगर अच्छे होते हैं। व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि, पर्सनल सेल्फ इंटेलिजेंस, इसमें क्या होता है कि दूसरे व्यक्तियों की प्रेरणाओं, उनकी इच्छाओं और आवश्यकताओं को समझने की क्षमता, उनके मूड्स को मॉनिटर करके किसी नई परिस्थिति में किस तरह से वो व्यवहार करेगा, इसके बारे में हम पहले से स्टेटमेंट दे सकते हैं। इतनी क्षमता उसकी होती है उसके अंदर, जिसके अंदर ये बुद्धि पाई जाती है। फिर है व्यक्तिगत अन्य बुद्धि। व्यक्तिगत अन्य बुद्धि, इसके अंतर्गत व्यक्ति दूसरे की भावनाओं, व्यवहारों, अभिप्रेरणाओं के बारे में जान करके उनसे एक अच्छा संवाद करता है। जैसे कि साइकोलॉजिकल हो, यानी कि जो साइकोलॉजिस्ट हो गए, मनोवैज्ञानिक हो गए, जिनके अंदर प्रकृतिवादी बुद्धि अच्छी पाई जाती है, वो प्रकृति के बारे में अधिक जानकारी रखते हैं। जैसे किसान हो गए, बता देंगे बारिश कब होगी, मौसम कैसा रहेगा, वो मौसम का अनुमान बड़ा जल्दी लगा लेते हैं। शिकारी के अंदर प्रकृतिवादी बुद्धि अच्छी होती है, ठीक है। अस्तित्ववादी बुद्धि, अस्तित्ववादी बुद्धि क्या है, ये ये व्यक्ति की वो बुद्धि है जो उसे मानव जाति के पारलौकिक जो विषय होते हैं, जैसे आत्मा परमात्मा हो गया, जीवन मरण हो गया, मानवीय अनुभूतियां, सुख दुख, इसको जानने के लिए प्रेरित करती है। और इस प्रकार की जो बुद्धि है वो जो फिलोसफर्स होते हैं, जो दार्शनिक होते हैं, उनके अंदर अच्छी पाई जाती है। तो यहाँ पे अब हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। अकॉर्डिंग टू द, ये चीज़ आपने समझ ली, इसको समझना बहुत जरूरी हो सकता है यहाँ से क्वेश्चन पूछ ले। अब ये कहता है कि हावर्ड गार्डनर के बुद्धि सिद्धांत के अनुसार जो बुद्धि है वो बुद्धि के सभी बच्चों में एक समान स्तर होते हैं? नहीं, प्रकार अलग-अलग होते हैं और जो है स्तर भी अलग-अलग होते हैं, ऐसा भी हमने पढ़ा है। तो ये भी ऑप्शन हमारा कट जाएगा। एक सामान्य योग्यता है जिसका कोई जैविकी आधार नहीं है, ऐसा भी नहीं है, ठीक है, ऑप्शन बी भी कट जाएगा। बुद्धि जो है जन्म से ही स्थिर है और इस पर परिवेशीय कारकों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। क्यों नहीं पड़ता भाई? परिवेशीय जो हमारा एनवायरनमेंट है उसका हमारी बुद्धि पर बहुत फर्क पड़ता है, ठीक है, ये भी ऑप्शन हमारा कट जाएगा। कई प्रकार की होती है, जी बिल्कुल, बुद्धि कई प्रकार की होती है और व्यक्तियों के पास विभिन्न प्रकार की बुद्धि के भिन्न भिन्न स्तर भी होते हैं। ये ऑप्शन हमारा डी जो है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। और हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आकलन करने का मुख्य कारण क्या होता है, यानी कि असेसमेंट क्यों किया जाता है, आकलन क्यों किया जाता है? तो देखिए, आकलन विद्यार्थियों में परीक्षा के प्रति भय पैदा करने के लिए किया जाता है। नहीं भैया, डराओगे काहे, बच्चों को डराना नहीं है, धमकाना नहीं है, मारना नहीं है, है ना, भय नहीं पैदा करना है, ठीक है।
अधिगम को अनुकूलतम बनाने के लिए विद्यार्थियों की क्या खूबियां हैं, क्या कमियां हैं, उनकी चुनौतियां क्या हैं, ठीक है, प्रगति स्तर कैसा है, इन सब चीज़ों को जानने के लिए हम आकलन करते हैं। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। विद्यार्थियों का अचीवमेंट के अकॉर्डिंग उन्हें आगे की कक्षा में भेजना है या उस पर रोक लगानी है, ये बात गलत है, ये भी ऑप्शन हमारा राइट नहीं है, खरा गलत हो जाएगा। विद्यार्थियों को रैंक देना और वरीयताओं में वर्गीकृत कर देना, ये भी नहीं। हमारा आकलन करने का मुख्य आकलन करने के पीछे मेन रीज़न ये होता है कि हम ये जान लें कि विद्यार्थियों की प्रगति का स्तर क्या है, बच्चे कितनी प्रोग्रेस कर रहे हैं। तीन महीने पहले एग्जाम हुआ था, बच्चे की परसेंटेज क्या रही, अब तीन महीने बाद एग्जाम हो रहा है, बच्चे ने कुछ आगे इंप्रूवमेंट किया है नहीं किया है। ऐसा तो नहीं कि पहले 86% आए थे, अब बच्चे के जो कि 80% रह गए या 75 ही रह गए, ठीक है, बच्चा पीछे चला गया या और आगे चला गया, ये मतलब उसकी प्रगति का स्तर क्या है, ये सब चीज़ें जानने के लिए, उसकी खूबियाँ क्या हैं, चुनौतियाँ क्या हैं, प्रॉब्लम्स क्या हैं, इन सब चीज़ों को जानने के लिए हम आकलन करते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो यहाँ पे आपका बेस्ट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एक से बढ़कर के एक क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन कहता है श्रवण बाधिक वाले विद्यार्थी, यानी कि ऐसे बच्चे जिनको सुनाई नहीं देता है या मतलब बहुत कम सुनाई देता है, के सफल समावेशन को सुनिश्चित करने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए। भाई एक बालक है जो श्रवण बाधित है, ठीक है, वो सुन नहीं सकता, अब उसके लिए आप क्या करेंगे? जानकारी प्रस्तुत करने के लिए व्याख्यान विधि का अधिक से अधिक प्रयोग करेंगे। एक बात बताओ, जो व्यक्ति बहरा है, सुन नहीं सकता, उसके लिए चाहे आप जितने लेक्चर दे दो, चाहे जितनी कथाएं सुना दो, उसके तो सर के ऊपर से निकल जाएगा ना, उसको तो कुछ समझ नहीं आएगा क्योंकि उसको सुनाई ही नहीं पड़ रहा है। तो फिर हम इस, इस ऑप्शन के साथ कैसे जा सकते हैं? बिल्कुल नहीं जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे व्याख्यान विधि का प्रयोग किया जा रहा है जो कि इस बच्चे के लिए जो है कि कोई भी वैल्यू नहीं रखता। अधिगम के लिए आ, के लिए मौखिक परीक्षणों का प्रयोग करेंगे। भाई बच्चे ध्यान दीजिए, बच्चा जो है वो श्रवण बाधित है, वो सुन नहीं सकता, आप ओरल टेस्ट लेंगे उससे, आप क्वेश्चन पूछेंगे मुंह से, बच्चा आंसर करेगा, तो बच्चे को सुनाई नहीं पड़ेगा ना, तो इसका कोई मतलब नहीं बनता है। कक्षा में सांकेतिक भाषा के प्रयोग का निषेध कर देंगे, यानी कि आप सांकेतिक भाषा बिल्कुल नहीं प्रयोग करेंगे। क्यों नहीं प्रयोग करेंगे भाई? बच्चा हमारा सुन नहीं रहा है तो उसके लिए हम संकेत का यूज करेंगे, हम सिंबल्स का यूज करेंगे, ठीक है, हम साइन का यूज करेंगे, क्योंकि वो सुन नहीं पा रहा तो हम संकेत के माध्यम से उसको समझाने का प्रयास करेंगे ना, तो आप उसका निषेध कर रहे हैं, ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। और दूसरी बात, यह सुनिश्चित करना कि मौखिक संप्रेषण दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण के साथ प्रस्तुत हो, ये ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही है कि अगर बच्चा सुन नहीं पा रहा है तो उसके लिए जो भी आप जो ओरल जो आप बोल रहे हैं उसके लिए आप चीज़ों को सामने दिखाने का भी कष्ट करें। आप जिस चीज़ के बारे में समझा रहे हैं वो चीज़ सामने बच्चे को दिखनी चाहिए। अगर वो, क्योंकि वो सुन नहीं पा रहा है तो देख करके ही समझ जाएगा, देख करके ही सीख लेगा, देख करके ही उसकी अधिक उसका लर्निंग हो जाएगी, है ना, लर्निंग हो जाएगा उसका। तो उसके लिए मौखिक के साथ साथ आप दृश्यात्मक प्रस्तुतिकरण भी होना चाहिए। ये ऑप्शन बेस्ट है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाता है। और हम बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है मेधावी या जो प्रतिभाशाली बच्चे होते हैं उनमें किस तरह की संभावना होती है? उनमें मूल बातों की सहज समझ का अभाव होता है। भाई मूल बातों की सहज सरल समझ का अभाव कैसे होगा? क्योंकि बच्चे प्रतिभाशाली हैं, उनके अंदर वो छोटी-छोटी सरल सी बातों को पहले ही समझ लेते हैं। ठीक है, ये ऑप्शन कट गया। जो प्रतिभाशाली बालक है, जो मेधावी बालक है, अपने सहपाठियों की तुलना में काफ़ी धीमी गति से प्रतिक्रिया देते हैं। क्यों भाई? वो तो प्रतिभाशाली बालक है, तो अपने सहपाठियों की तुलना में वो फटाक से आंसर करेंगे, तुरंत जो है कि वो रिस्पॉन्ड करेंगे। ओके, ये भी ऑप्शन आपका गलत हो गया। यदि कार्य चुनौती भरा है तो उस काम को तुरंत छोड़ देते हैं। नहीं, चुनौती भरे काम को मेधावी बच्चे और अच्छे से उसको जो है पकड़ते हैं कि इसको तो करना है, इसको किसी न किसी तरीके से हम सॉल्व करेंगे। चुनौती भरे काम को वो छोड़ते नहीं है, जब जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ऐसा मेधावी बच्चे के अंदर होता है। जिस क्वेश्चन को पकड़ लेते हैं जब तक आंसर नहीं आ जाता उसके पीछे पड़े रहेंगे। ओके, तो ये भी ऑप्शन आपका गलत हो गया। समाधान खोजने के प्रति इच्छा व्यक्त करते हैं। बिल्कुल, जो बच्चे मेधावी होते हैं वो समाधान खोजने के प्रति इच्छा व्यक्त करते हैं कि किसी न किसी तरीके से हमें इस क्वेश्चन का आंसर लेकर के आना है, जब तक इस क्वेश्चन को हम हल नहीं कर लेंगे हम खाना नहीं खाएंगे, हम सोएंगे नहीं। ठीक है, तो खोजने के प्रति उनकी अपनी इच्छा होती है, जब तक उनको सेटिस्फैक्शन नहीं मिल जाता तब तक वो उस क्वेश्चन के पीछे पड़े रहते हैं। ऑप्शन डी राइट हो जाता है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन कहता है कि विद्यार्थी किसके द्वारा बेहतर और प्रभावशाली तरीके से सीखते हैं? क्या वो निष्क्रिय अनुकरण करके? मैंने अभी पहले ही शायद क्वेश्चन में आपको दूसरे क्वेश्चन में समझाया था कि जहां बच-, जहां पैसिव आ जाएगा, जहां बच्चा निष्क्रिय रहेगा, वो ऑप्शन हमेशा हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि बच्चा, बच्चे का अधिगम वहीं बेहतर होगा जहां वो खुद इन्वॉल्व होगा, जहां वो एक्टिव होगा। ठीक है, विद्यार्थी क्या पुरस्कार और दंड के माध्यम से बेहतर सीखते हैं? नहीं, आप बात बात पर बच्चे को पुरस्कार थोड़ा ना देंगे, है ना, बात बात पर उसको मारेंगे पीटेंगे थोड़ा ना। इससे बच्चा भाई कैसे बेहतर सीखेगा, कैसे वो इफेक्टिव तरीके से सीखेगा? क्या आप उसको डंडे के दम पे नचाएंगे, है ना, या फिर उसको रोज आप पेन पेंसिल देते रहेंगे? नहीं, ये भी ऑप्शन गलत है भाई। ठीक है, बच्चे बेहतर सीखते हैं जब उनकी अपनी जिज्ञासा होती है। अगर आप जिज्ञासु नहीं हैं, अगर आप जानना नहीं चाह रहे हैं, तो चाहे हम जितने आसान तरीके से आपको समझाते हैं, चाहे जितने सरल मेथड अपना लें, आप नहीं सीख पाएंगे जब तक आपके अंदर खुद के अंदर जिज्ञासा नहीं होगी, जब तक आप खुद अपने आप को जो है कि अपने आप अन्वेषण नहीं करेंगे, किसी चीज़ को एक्सप्लोर नहीं करेंगे, खुद खोज नहीं करेंगे, लर्निंग बाय डूइंग नहीं करेंगे, तब तक आप बेहतर नहीं सीख सकते। तो जिज्ञासा, जब बच्चे के अंदर जिज्ञासा होती है, बच्चा खुद अन्वेषण करता है, खुद किसी चीज़ को खोज करने का प्रयास करता है, तब वो बेहतर सीखता है। रटने पर तो कभी फोकस नहीं करेंगे, ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ में हम चले जाएंगे। वेरी गुड, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन सा बाहरी अभिप्रेरणा का उदाहरण है? पहले दोस्तों दो प्रकार की अभिप्रेरणा होती है। कितने प्रकार की? दो प्रकार की। ठीक है, एक तो होती है आंतरिक अभिप्रेरणा। क्या होती है? एक होती है आंतरिक अभिप्रेरणा और एक होती है बाह्य अभिप्रेरणा। आंतरिक अभिप्रेरणा वो होती है जिसमें आपकी इच्छा हो, आपकी जिज्ञासा हो, ठीक है, आपका मन हो, अपने लक्ष्य तक पहुंचने की आपकी इच्छा है, वो आंतरिक अभिप्रेरणा होती है। बाहरी अभिप्रेरणा का मतलब ये होता है कि भाई आज टीचर ने कह दिया कि ये पांच क्वेश्चंस कल जो याद करके सुना देगा उसको हम ये दस रुपये वाला पेन देंगे। ठीक है, अब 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 बच्चा घर पे आया और उन क्वेश्चंस को रटने में लग गया, याद करने में लग गया। याद नहीं हो रहे हैं तो रट रहे हैं, क्योंकि हमें किसी न किसी तरीके से वो दस रुपये वाला पेन हासिल करना है, वो दस रुपये वाला पेन हमको क्लास में जीतना है। ये क्या हो गया? ये आपकी बाहरी मोटिवेशन हो गई। यहाँ पे आपका मन नहीं है। अगर टीचर ना कहता तो साल भर क्वेश्चन रखे रहते, आप याद नहीं करते। आप क्यों याद कर रहे हैं? आप इस पेन को पाने के चक्कर में याद कर रहे हैं। ये बाहरी अभिप्रेरणा है। जहाँ हमारी अपनी इच्छा होती है, हमारा अपना मन होता है, टीचर ने क्वेश्चन करवा दिए, अब हम उसको याद कर लें, पता नहीं टीचर कब सुन ले, या जब टीचर कब सुन ले क्वेश्चन है तो हमने याद कर लिए, ये हमारी अपनी इच्छा है, ये आंतरिक अभिप्रेरणा हो गई। ठीक है, तो ये दो चीज़ें होती हैं। अब इसमें पूछ रहा है कौन सा बाहरी अभिप्रेरणा का उदाहरण है। जिज्ञासा को संतुष्ट करने के लिए अधिगम। भाई आप किसी भी जिज्ञासा को, किसी भी क्यूरियोसिटी को संतुष्ट करने के लिए जो अधिगम करते हैं, भाई आपकी अपनी इच्छा है। मान लीजिए आपको टीचर ने कुछ आज मान लीजिए पढ़ा दिया, ठीक है, अब उस क्वेश्चन के बारे में तो आपने जान लिया, लेकिन उसके पीछे आप और जानना चाह रहे हैं कि यार मैं पूरे सर ने क्वेश्चन समझाया तो है, लेकिन मैं सेटिस्फाई नहीं हुआ, मुझे इसके बारे में और जानना है, मैं इसके लिए और किताबें पढ़ूंगा। तो ये क्या हो गया, जब तक आपकी जिज्ञासा संतुष्ट नहीं हो जाती, जब तक आप अपने आप को सेटिस्फाई नहीं कर लेते, तब तक जो आप अधिगम करते रहते हैं वो आंतरिक अभिप्रेरणा हो गई, वो आपकी अपनी इच्छा है, ये आंतरिक अभिप्रेरणा कहलाएगी। समझ को समुन्नत करने के लिए अधिगम, यानी कि आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है उसको और बेहतर करने के लिए, आपकी समझ को और बेहतर करने के लिए जो आप अधिगम कर रहे हैं, जो पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, ये आंतरिक अभिप्रेरणा कहलाएगी। नगद पुरस्कार पाने के लिए जो अधिगम करते हैं, जैसा कि मैंने पेन का उदाहरण दिया कि हमको दस रुपए का पेन टीचर से जीतना है, क्लास में जीतना है, उसके लिए जो आप पढ़ाई कर रहे हैं वो आपकी बाहरी अभिप्रेरणा हो गई। ठीक है, या अगर टीचर ये कह दे कि अच्छा चलिए नेक्स्ट ऑप्शन है किसी कौशल में निपुणता प्राप्त करने के लिए अधिगम करना। भाई कोई स्किल है उसमें आप ही आप क्या करना चाह रहे हैं कि यार ये स्किल हमको भी सीखनी है। लोग ऐसा कैसे कर लेते हैं, लोगों को ये आजकल ये इतनी जो है कि क्रिएटिव काम कैसे कर रहे हैं, ये रील्स कैसे बना लेते हैं, ये फोटो एडिटिंग कैसे आती है, वीडियो एडिटिंग कैसे करते हैं, मुझे भी सीखना है, ये बड़ा अच्छा लगता है। ये आपकी अपनी अभिप्रेरणा है, ये आपकी आंतरिक अभिप्रेरणा कहलाएगी। ठीक है, तो ये क्या है, केवल जो ऑप्शन नंबर सी है ये बाहरी अभिप्रेरणा का उदाहरण है, क्योंकि इसमें आप बाहरी चीज़ पाने के लिए अधिगम कर रहे हैं, बाकी सभी ऑप्शन में आपकी अपनी इच्छा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो गया। क्वेश्चन बहुत अच्छा था। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन कहता है अधिगम किसके द्वारा नकारात्मक रूप से प्रभावित होता है। देखिए अधिगम जो है क्या अध्यापक के द्वारा जो स्कैफोल्डिंग प्रोवाइड कराया जाता है। स्कैफोल्डिंग क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। स्कैफोल्डिंग का कॉन्सेप्ट वाइगोत्स्की के द्वारा दिया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि वयस्कों के द्वारा बालकों को जो टेम्पोररी हेल्प दी जाती है, थोड़े समय के लिए जो गाइडेंस दिया जाता है, वो स्कैफोल्डिंग कहलाता है, जो कि अधिगम में प्रभावी होता है, जो कि लर्निंग को प्रमोट करता है। जैसे पहले मान लीजिए पिताजी ने बच्चे की जो साइकिल बच्चा चलाना सीख रहा है, कुछ समय के लिए इसमें हाथ लगाया, जब बच्चा चलाना चलाने लग गया तो फिर हाथ उन्होंने छोड़ दिया, बच्चा साइकिल अकेला लिए चला जा रहा है। ये क्या है, ये टेम्पोररी हेल्प है, ये कुछ समय के लिए दिया जाने वाला गाइडेंस है। ठीक है, ये स्कैफोल्डिंग कहलाता है, इसको हिंदी में पाड़ या ढांचा कहते हैं। ये लर्निंग को क्या करेगा, प्रमोट करेगा। तो ये यहाँ पे सकारात्मक चीज़ होगी, ये नकारात्मक नहीं होगी। ठीक है, दूसरी बात, नकारात्मक रूप से कौन सी चीज़ प्रभावी प्रभावित करेगी, निराशा की भावना। निराशा की भावना, क्योंकि जब बच्चा होपलेस होता है, जब वो निराश होता है, तो इससे उसके अधिगम पर बैड इफेक्ट पड़ेगा, नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, विद्यालय का जब अच्छा समृद्ध परिवेश होता है तब भी आपकी लर्निंग बेहतर होगी। विद्यार्थियों के ज़रूरत के अकॉर्डिंग व्यक्तिगत रूप से जो अनुदेशन दिया जा रहा है, व्यक्तिगत रूप का मतलब है जो बच्चा जिस तरीके का गाइडेंस चाहता है, जिस तरीके के इंस्ट्रक्शंस चाहता है, उसको दिए जा रहे हैं, उसकी योग्यता के हिसाब से, उसकी रुचि के हिसाब से, उसकी क्षमता के हिसाब से। ये क्या है, ये अधिगम को और ज़्यादा बेहतर करता है, ये उसके लिए सकारात्मक रूप से जो है निकल करके आता है। तो यहाँ पे नकारात्मक रूप से कौन सी चीज़ प्रभावित करेगी, निराशा की भावना। ऑप्शन नंबर जो बी है वो यहाँ पे राइट हो जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा डेवलपमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, और डेवलपमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन आपको मिलते ही हैं। विकास के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, हमको इसमें गलत चीज़ ढूंढनी है। देखिए बच्चे, पहला ऑप्शन कहता है हमारा बच्चे विभिन्न दरों पर विकसित होते हैं। जी हाँ बिल्कुल, जो बच्चे होते हैं वो अलग-अलग यानी कि डिफरेंट रेट पर डेवलप करते हैं। कोई बच्चा एक साल में चलना सीख गया है, कोई डेढ़ साल में चलना सीख रहा है, कोई नौ दस महीने में ही चलना सीख गया है, ठीक है, कोई एक साल में बोलना सीख रहा है, कोई डेढ़ साल में बोलना सीख रहा है। तो ये बच्चों को, बच्चों के अंदर डेवलप करने की अलग भिन्न भिन्न दर होती है। विकास अपेक्षाकृत क्रमिक होता है। जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि बालक जो है जन्म के उपरांत केवल रोता है, फिर तीन महीने के बाद वो एक विशेष प्रकार की आवाज़ निकालता है, छः महीने के बाद वो क्या कहते हैं उसको खिला खिलखिला करके हंसने लगता है या आनंद की ध्वनि निकालने लगता है। सात महीने में वो अपने माता पिता के लिए पा बा है ना दा इन शब्दों को बोलने लगता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक सीक्वेंस चलता है, ये क्या है, ये क्रमिक होता है, ये एक क्रम में चल रहा है। ऐसा नहीं है कि कोई बच्चा पहले जो है पा बा दा बोल रहा है, फिर बाद में आनंद, फिर जो है वो खिलखिला करके हंस रहा है, फिर जो है कि वो विशेष प्रकार की आवाज़ निकाल रहा है, ऐसा नहीं है। एक जो क्रम है वो डेवलपमेंट उसी में चलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन जो है यहाँ पे ये भी बात आपकी सही है, हमें गलत ढूंढना है। आनुवंशिकता विकास का एकमात्र कारण है। जी नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि जो डेवलपमेंट होता है, जो विकास होता है, उसमें आनुवंशिकता और पर्यावरण दोनों ही इंक्लूड होते हैं, दोनों ही शामिल होते हैं, तभी बच्चे का डेवलपमेंट बेहतर होता है, ठीक है। क्योंकि एक व्यक्ति का विकास कैसा होगा ये उसके पर्यावरण पर डिपेंड करता है, और विकास कितना होगा ये उसकी आनुवंशिकता पर डिपेंड करता है, ठीक है। दूसरी बात है, आनुवंशिकता से जो आपको गुण प्राप्त होते हैं, जो गुण आपके अंतर्निहित हैं, जो अंदर हैं, उन्हें वातावरण के माध्यम से, एटमॉस्फेयर के माध्यम से उनको बाहर निकाला जाता है। ओके, तो आई बात समझ में, आनुवंशिकता और पर्यावरण दोनों मिलकर के, साथ में मिलकर के बच्चे का डेवलपमेंट करते हैं। विकास निरंतर रूप से होता है, बिल्कुल डेफिनेटली विकास निरंतर रूप से होता है। फर्क इतना है कि कभी विकास धीमा होता है, कभी तेज होता है। शुरुआत के जो तीन वर्ष होते हैं वहाँ पे बालक का जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट का जो प्रोसेस है वो बहुत तीव्र गति से होता है, फिर जो है कि धीमा पड़ जाता है। इस तरीके से विकास मंद और धीमे गति से चलता रहता है, अचानक कभी नहीं होता, ठीक है। अकॉर्डिंग टू the question अगर बात करें कौन सा कथन सही नहीं है, तो आनुवंशिकता विकास का एकमात्र कारण है, जहां ओनली लग जाता है वो ऑप्शन हमारा वैसे भी कट जाता है। आनुवंशिकता और पर्यावरण अगर दोनों ऑप्शन में होते तो हमारा ये ऑप्शन बेस्ट हो जाता, यानी कि राइट हो जाता। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने। क्वेश्चन कहता है लेवाइगोत्स्की के सिद्धांत को किस तरह का सिद्धांत माना गया है। तो लेवाइगोत्स्की का जो सिद्धांत है, इनके सिद्धांत को सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत के नाम से, यानी कि सोशियो कल्चरल थ्योरी के नाम से जाना गया है। और वाइगोत्स्की का ये जो सोशियो कल्चरल थ्योरी है, इसमें वाइगोत्स्की जो हैं वो सामाजिक अंतःक्रिया पर ही जोर देते हैं। इस, ये, इस सिद्धांत के अनुसार जो वाइगोत्स्की वो कहते हैं कि सामाजिक अंतःक्रिया ही बालक की सोच और व्यवहार में निरंतर बदलाव लाती है। जब बालक समाज के साथ इंटरेक्ट करता है, अंतःक्रिया करता है, तभी वो सीखता है। बच्चा अपने समाज, सोसाइटी और संस्कृति यानी कि कल्चर से अंतःक्रिया इंटरेक्शन करके सीखता है। यानी कि बालक का विकास सामाजिक अंतःक्रिया के बाद ही होता है। बच्चा अपने दोस्तों से जो कोऑपरेटिव लर्निंग होती है, जिसकी अभी हम शुरुआत में बात कर रहे थे कि छोटे-छोटे ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया जाता है, तो बच्चा अपने साथियों से भी सीखता है, ठीक है, अपना समाज के साथ या खेल के मैदान में भी सीख रहा है। अगर आपके दोस्त जो है कि आ, मक्कार हैं, नकारा हैं, तो फिर अगर वो रोज़ क्लास से बाहर निकल रहा है तो आप भी निकलेंगे, क्योंकि उसका फ़र्क आप पे पड़ेगा। जैसा वो कर रहा है वो भी, वो आप ही, आप भी वही सीख रहे हैं ना, इसलिए तो वाइगोत्स्की जो है इनका मानना था कि मनुष्य की जो गतिविधियां हैं, जो एक्टिविटीज़ हैं, वो सामाजिक परिप्रेक्ष्य में ही संभव है, समाज से अलग नहीं है। उनका सबसे महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट यही है इंटरेक्शन। वो यही कहते हैं कि हम एक दूसरे के साथ में इंटरेक्शन, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करके सीखते हैं, एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करके सीखते हैं। तो इस तरीके से जो ऑप्शन नंबर हमारा बी है वह राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपके सामने। क्वेश्चन कहता है विद्यालय में बच्चों की सफलता में निम्न में से कौन सा कारक बाधा उत्पन्न करता है? लचीली समय सारणी, क्या ये बाधा उत्पन्न करेगा? नहीं, लचीली समय सारणी तो ठीक है, क्योंकि आप बच्चे के हिसाब से आप अपने टाइम टेबल में चेंजेस कर रहे हैं ताकि बच्चों को दिक्कत ना हो, ये तो ठीक है, ये तो पॉजिटिव चीज़ है। संरचनात्मक शिक्षा शास्त्र भी ठीक है, जी हाँ। कठोर पाठ्यचर्या, अगर आपके, आपका जो सिलेबस है, आ, आ, आपकी जो किताबें हैं उनकी लैंग्वेज टफ है, या जो आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो उसको, उसके लिए आप टीचिंग मेथड्स का जो यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा रिजिड टाइप की है, कठिन टाइप की है, या मतलब इस तरीके का जो पाठ्यक्रम होगा उसमें क्रिएटिविटी को इंक्लूड नहीं किया गया है सिलेबस में, तो फिर ये ज़रूर बच्चे की सफलता में बाधा पहुंचाएगा। क्योंकि पाठ्यक्रम इस प्रकार होने चाहिए, होना चाहिए जो बच्चों की सोचने की क्षमता को बढ़ावा दे, बच्चों की रचनात्मकता को बढ़ाए, साथ ही साथ नई चीज़ें सीखने के लिए प्रोत्साहित करे। इस तरीके का पाठ्यक्रम होना चाहिए। रिजिड करिकुलम आप लगा देंगे तो बच्चे की जो सफलता है उसमें जरूर बाधा उत्पन्न हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, एक माँ ने देखा कि उसका एक जुड़वा दूसरे की तुलना में चलना सीखने में अधिक तेजी से प्रगति कर रहा है। भाई यानी कि दो बच्चे हैं, ट्विंस हैं, दोनों जुड़वा हैं, ठीक है, दोनों एक ही दिन एक ही समय पर पैदा हुए हैं एक साथ, ठीक है। अब उनकी माँ ने देखा कि इन ट्विंस में जो एक बच्चा है वो चलना सीखने में अधिक तेज़ी से प्रगति कर रहा है, यानी कि वो जल्दी चलना सीख रहा है या सीख गया है। सीखने में इस भिन्नता के विकास का कौन सा सिद्धांत जुड़ा हुआ है?
व्यक्तियों में विकास सिर से पैर तक होता है। विकास सिर से पैर तक तो होता है, ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे भिन्नता के भिन्नता का सिद्धांत हमको बताना है। हर किसी में विकास चरण दर चरण आगे बढ़ता है, अलग-अलग व्यक्तियों में विकास अलग-अलग गति से होता है, हर किसी में विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ता है, बात तो ये भी सही है, लेकिन भिन्नता के विकास की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी के साथ में जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो बच्चे, ये जो एक बच्चा चलना सीखने में जल्दी सीख रहा है, इसका मतलब यही है कि अलग-अलग व्यक्तियों में विकास अलग-अलग गति से होता है, क्योंकि कोई एक साल में चलना सीख जाता है, कोई भैया डेढ़ साल लगा देता है, ठीक है, कोई आठ नौ महीने में ही चलना सीख जाता है, कोई जल्दी बोलना सीख जाता है, कोई देर से बोलना सीखता है, तो ये अलग-अलग गति से अलग-अलग व्यक्तियों में डेवलपमेंट होता है। दूसरी बात है, ये, ये इस पर कई कारकों का भी प्रभाव पड़ता है। एक तो वंशानुक्रम का भी प्रभाव पड़ता है बच्चे के डेवलपमेंट पर, वातावरण का प्रभाव पड़ता है और स्वास्थ्य का प्रभाव बहुत बहुत पड़ता है कि भाई एक बालक स्वस्थ है तो वो जल्दी चलना भी सीखेगा, जल्दी बोलना भी सीखेगा। अगर कोई बच्चा मान लीजिए बीमार उमार रहता है तो उसका विकास अवरुद्ध हो जाता है, विकास उसका रुक जाता है, वो फिर दूसरे की तुलना में बहुत धीमी गति से डेवलप करेगा। ये सब चीज़ें होती हैं, इनका प्रभाव पड़ता है। तो सीधी सी बात है, भिन्नता का विकास जो है अलग-अलग व्यक्तियों के विकास अलग-अलग गति से होते हैं। ठीक है, अगली बात हम करेंगे, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विकास निम्न में से किस पर निर्भर है? आनुवंशिक प्रवृत्तियों पर डिपेंड करता है, सामाजिक सांस्कृतिक प्रथाओं पर डिपेंड करता है, भौतिक वातावरण पर डिपेंड करता है। तो जो विकास है, डेवलपमेंट है, ये आनुवंशिक यानी कि कुल मिलाकर के तीनों पर डिपेंड करता है। कैसे? आनुवंशिक जेनेटिक अगर डिपोजिशंस की बात की जाए तो देखिए, बालक का जो विकास है वो उसके वंशानुक्रम, पूर्वजों के गुण, उनकी प्रजाति के अकॉर्डिंग होता है। ठीक है, जैसे बालक का रंग, रूप, कद, काठी, बुद्धि और उसका चरित्र जो है, ये सब चीज़ें वंशानुक्रम से आती हैं। वंशानुक्रम संबंधी विशेषताएं जो हैं वो इनको प्रभावित करती हैं, ये सब चीज़ें वहीं से आती हैं। अक्सर देखा जाता है कि तीव्र बुद्धि जो माता पिता की संतान भी तीव्र बुद्धि की ही होती है, तो ये जो है वंशानुक्रम की देन होती है। दूसरी बात है सामाजिक सांस्कृतिक प्रथाएं, जैसा कि बात करते हैं लेव वाइगोत्स्की, है ना, तो बच्चा समाज के साथ इंटरेक्ट करता है, उसके माध्यम से भी डेवलप पर, डेवलपमेंट पर प्रभाव पड़ता है। दूसरा है भौतिक वातावरण, भौतिक पर्यावरण। वातावरण का भी बालक के डेवलपमेंट पर बहुत विशेष प्रभाव देखने को मिलता है। स्कूल, समाज, खेल का मैदान, परिवार का एटमॉस्फेयर, यहाँ से भी, यहाँ से ही बालक का डेवलपमेंट होता है और जो है कि धीरे धीरे वो इस कंडीशन में आ जाता है कि वो स्वयं ही वातावरण पर प्रभाव डालता है। वातावरण ही बालक की अन, जो बहुत सारी आंतरिक शक्तियां हैं उनको बाहर निकालने का काम करता है, जैसे मैंने अभी बताया। तो ये सब चीज़ें जो है विकास को, विकास पर निर्भर हैं, ठीक है। विकास निम्न से किस पर निर्भर है, तो इन सब चीज़ों पर डिपेंड करता है, इसलिए option number first second third तीनों राइट हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार एक व्यक्ति जो नैतिक विकास की कानून एवं व्यवस्था चरण में है उसका मत क्या होगा। जो कानून एवं व्यवस्था चरण में है उसका मत यही होगा कि कानून और अधिकारियों की आज्ञा का पालन करना चाहिए जिससे सामाजिक प्रणाली सुगम बनी रहे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वह राइट हो जाएगा। लॉरेंस कोहलबर्ग को हमने पढ़ाया हुआ है, आप उनके सिद्धांत को पूरा समझ सकते हैं। वेरी गुड, बेहतर क्वेश्चन है। लेव वाइगोत्स्की ने निम्न में से कौन सा सिद्धांत दिया है? सिंपल सा क्वेश्चन, अभी पीछे भी आपको समझाया था। लॉरेंस कोहलबर्ग ने सॉरी लेव वाइगोत्स्की ने संज्ञानात्मक विकास का सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया है, ठीक है, जिसमें उन्होंने स्कैफोल्डिंग पाड़िया ढांचा की बात की है और समाज उन्होंने कहा है कि बालक समाज के साथ अंतःक्रिया करके सीखता है। एक प्रगतिशील कक्षा में यानी कि प्रोग्रेसिव क्लासरूम विद्यार्थियों को किस ओर केंद्रित होना चाहिए? अपने सहपाठियों से प्रतिस्पर्धा की ओर? जी नहीं, आप सीधा जो है कंपटीशन पर ही जोर थोड़ा ना देंगे, है ना। एक प्रगतिशील कक्षा है, उसमें क्या होना चाहिए? उसमें सक्रिय भागीदारी होनी चाहिए और ज्ञान सर्जन की ओर यानी कि constructing constructing the knowledge with active participation पर जोर होना चाहिए। जितना हो सके उतना कंठस्थीकरण नहीं, रोट मेमोराइजेशन पर बिल्कुल नहीं जाएंगे। और मूर्त पुरस्कार जैसे ट्रॉफी जीतने की ओर, मतलब ये तो फिर आपका उद्देश्य सिर्फ ट्रॉफियां जीतना रह जाएगा, है ना, आप लर्निंग की तरफ जाएंगे नहीं, आप नॉलेज की तरफ जाएंगे ही नहीं, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत है, सीधा सा ऑप्शन है। पर जो प्रगतिशील कक्षा है उसमें क्या होना चाहिए? बच्चा एक्टिव होकर के सीखे, बच्चा पार्टिसिपेट करके सीखे, खुद एक्सप्लोर करके सीखे, लर्निंग बाय डूइंग होना चाहिए, बच्चा ज्ञान को, ज्ञान का सृजन कर पाए। Option D is the right one in this question. Next question आपके सामने है, हावर्ड गार्डनर के द्वारा प्रतिपादित बहुबुद्धियों में निम्नलिखित में से कौन सी शामिल नहीं है? तो अभी हमने पीछे आपको बताया था, भाषाई बुद्धि है, जिसमें जिनके पास भाषाई बुद्धि होती है वो उनकी भाषा पर अच्छी पकड़ होती है। भावनात्मक बुद्धि हमने कहीं नहीं पढ़ी। स्थानिक बुद्धि की हमने बात की थी, जिनके अंदर स्पेशल इंटेलिजेंस होती है वो मैप पर किसी भी चीज़ को अच्छे से जान लेते हैं, जल्दी समझ लेते हैं। जिनके अंदर म्यूजिकल इंटेलिजेंस होती है उनकी संगीत पर पकड़ अच्छी होती है। भावनात्मक बुद्धि की इन्होंने कहीं पर भी कोई बात नहीं की है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो बी है वह क्या हो जाएगा आपका, राइट हो जाएगा। क्वेश्चन कहता है एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में अध्यापक को क्या करना चाहिए। एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में जिसमें बच्चे अलग-अलग संस्कृति के बच्चे आए हैं, उसमें केवल प्रबल समूह यानी कि ऐसा समूह जो प्रबल है, जिस संस्कृति के बच्चे ज़्यादा हैं, केवल उसकी सांस्कृतिक प्रथाओं को प्रधानता देनी चाहिए। तो फिर बात दूसरे बच्चों का क्या होगा जो दूसरी संस्कृति के आए हैं, क्या उनकी जो, क्या उनको ठेस नहीं पहुंचेगी, क्या उनको बुरा नहीं लगेगा? इसलिए ये ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा।
केवल सुविधा वंचित समूहों की सांस्कृतिक प्रथाओं को प्रधानता देनी चाहिए। हम एक की तरफ क्यों जाएंगे भाई, हम एक संस्कृति के बच्चों की तरफ क्यों झुकेंगे, ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। प्रबल समूह की सांस्कृतिक प्रथाओं की नकारात्मक प्रस्तुति करनी चाहिए, यानी कि जो समूह प्रबल है उसकी जो सांस्कृतिक प्रथाएं हैं, रीति रिवाज हैं, उसको हम नकारात्मक प्रस्तुति करनी चाहिए। इससे, इससे क्या होगा, इससे मतलब ये भी तो गलत है, है ना, इससे उन बच्चों को भी बुरा लगेगा। तो विद्यार्थियों, ये भी ऑप्शन गलत हो जाता है। विद्यार्थियों के सामाजिक सांस्कृतिक अनुभवों के संदर्भ में उनकी व्यक्तिगत भिन्नता का सम्मान करना चाहिए, बिल्कुल डेफिनेटली ये ऑप्शन हमारा राइट हो जाता है। हमें क्या करना है, हमें बच्चे की जो व्यक्तिगत भिन्नताएं हैं, जिसकी जो भी, जो भी जिसका धर्म है, जाति है, समूह है, समुदाय है, संस्कृति है, सभ्यता है, हमें उसको क्या करना है, सम्मान देना है। हमें किसी को नकारात्मकता नहीं देनी है, हमें किसी प्रबल समूह की बात नहीं करनी है, है ना। ऐसा नहीं कि सिर्फ सुविधा वंचित बालकों को ही हम महत्व दें, उनको प्रधानता दें, ऐसा नहीं। हमें हमारे लिए सब बराबर हैं, ठीक है। हम क्लासरूम में पढ़ा रहे हैं तो हमारे लिए पूरी क्लास के 80 बच्चे क्लास में बैठे हैं, 80 के 80 बिल्कुल एक समान हैं, तो हम सभी को बराबर महत्व देंगे, सभी की संस्कृति सभ्यता को महत्व देंगे, ठीक है। किसी एक की तरफ हम झुकेंगे नहीं, एक की तरफ हम जाएंगे नहीं। क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से कौन सी सृजनात्मक विद्यार्थी की पहचान करने वाली विशेषता नहीं है? इसमें से तीन विशेषताएं ऐसी हैं जो क्रिएटिव बालक की हैं, जो सृजनात्मक बालक की हैं। एक है जो उससे डिफरेंट है, जिज्ञासा की प्रबल भावना। जी हाँ, जो सृजनात्मक बालक होते हैं उनके अंदर जिज्ञासा की प्रबल भावना देखने को मिलती है। वो हर चीज़ को जानना चाहते हैं, उसके प्रति जिज्ञासु रहते हैं। जब तक उनको सेल्फ सेटिस्फैक्शन नहीं मिल जाता तब तक वो जो है कि शांति से नहीं बैठते। अभिसारी सोच ये सृजनात्मक बालक की विशेषता नहीं है, क्योंकि ये जो सृजनात्मक बालक होते हैं उनके अंदर कन्वर्जेंट थिंकिंग नहीं, डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है। डाइवर्जेंट थिंकिंग का मतलब होता है यहाँ पे बालक एक प्रॉब्लम को लेकर के उसको कई तरीके से सॉल्व करने के प्रयास करता है, अलग-अलग दिशाओं में सोचता है। कन्वर्जेंट जो है वो हमें एक ही दिशा में सोचने पर मजबूर कर देती है। तो अभिसारी सोच जो है ये सृजनात्मक बालक की विशेषता नहीं है। बाकी उच्च स्तरीय समस्या समाधान कौशल भी सृजनात्मक बालक में पाया जाता है। नवाचारी अनूठे विचार, इनोवेटिव आइडियाज़ क्रिएटिव बालक के अंदर आते रहते हैं। ये सभी विशेषताएं हैं सृजनात्मक बालक की, ठीक है। अभिसारी सोच जो है ये सृजनात्मक बालक की विशेषता नहीं है। यहाँ पे अगर डाइवर्जेंट थिंकिंग लिखा होता, अपसारी सोच लिखा होता, तो वो ऑप्शन हमारा राइट हो जाता, ठीक है। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सुझाती है कि, यानी कि NEP 2020 suggests that education should be, शिक्षा होनी चाहिए पाठ्यपुस्तक की विषय वस्तु तक सीमित होनी चाहिए। नहीं, सीमित की बात नहीं करेंगे हम, लिमिट की बात नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे बात हो रही सिर्फ क्या कह रहा है ये ऑप्शन, ये कह रहा है कि पाठ्यपुस्तक की विषय वस्तु तक ही लिमिटेड होना चाहिए, ऐसा नहीं है, ऑप्शन हमारा गलत है। और दूसरी बात, कंठस्थीकरण, रोट मेमोराइजेशन की तरफ हम कभी नहीं जाएंगे, एनईपी 2020 इसकी बात नहीं करती है और कंपटीशन की बात भी नहीं करती है।
प्रतिस्पर्धा बढ़ाने की तरफ उन्मुख होना चाहिए? नहीं, कभी नहीं। ठीक है, समालोचनात्मक चिंतन पर जोर देती है। क्या करती है? एनईपी 2020 जो है वो कहती है कि शिक्षा समालोचनात्मक चिंतन के विकास पर केंद्रित होना चाहिए, क्रिटिकल थिंकिंग पर जो है कि डिपेंड होना चाहिए। समालोचनात्मक चिंतन जो है ये सूचना की अवधारणा यानी कि जो इन्फॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट है, अनुप्रयोग है, विश्लेषण है, संश्लेषण है या मूल्यांकन है, ये इन सब चीज़ों को करने की एक बौद्धिक प्रक्रिया होती है समालोचनात्मक चिंतन, जिसकी बात एनईपी 2020 करता है। वेरी गुड। क्वेश्चन कहता है एक प्रगतिशील कक्षा में अध्यापकों को डैश रूप में तथा शिक्षार्थियों को डैश रूप में अपेक्षित करती है। एक प्रगतिशील कक्षा में अध्यापकों को ज्ञान का प्रदाता और शिक्षार्थियों को ज्ञान का निष्क्रिय ग्रहणकर्ता माना जाता है। नहीं, क्योंकि जो विद्यार्थी होगा वो हमेशा क्या होगा, सक्रिय ग्रहणकर्ता होगा, निष्क्रिय नहीं होगा, इसलिए ये ऑप्शन हमारा क्या हो जाता है, कट जाता है। ओके, दूसरा है जानकारी का प्रभुत्वधारी स्रोत अधीनस्थ प्रतिभागी, क्या ये ऑप्शन सही है? नहीं, सबऑर्डिनेट पार्टिसिपेंट बालक नहीं होता, ऑप्शन बी भी कट गया। सुसाधक, जो टीचर है वो सुसाधक है और जो बालक है वो ज्ञान के सृजन में सक्रिय प्रतिभागी होंगे, बिल्कुल बात सही है, ऑप्शन सी राइट हो जाता है। निष्क्रिय हमेशा गलत रहेगा और सक्रिय हमेशा हमारा ऑप्शन राइट हो जाएगा। टीचर भैया तानाशाह कब से हो गया, डिक्टेटर कब से हो गया? ठीक है, तानाशाही में तो सिर्फ उसी के चलेगी, उससे डरेंगे बच्चे, भयभीत होंगे, बच्चा कोई क्वेश्चन नहीं पूछ सकता। ठीक है, तो ये सब चीज़ें गलत हैं। राइट क्या है, जहां बच्चा एक्टिव होकर के सीख रहा है, that is good option. Very good. अगला क्वेश्चन, बहुत बेहतर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान की पद्धति का पहला चरण है? देखिए, समस्या समाधान के चरण को लेकर के आपको कई जगह अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग चरण मिल जाएंगे, यानी कि कई जगह 5 मिल जाएंगे, कई जगह 6 मिल जाएंगे, कोई 8 चरण बताता है। ठीक है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण माने गए हैं कि 5 आपके चरण इसमें होते हैं, जिसमें सबसे पहला जो चरण होता है वो होता है समस्या की पहचान करना, दूसरा होता है समस्या का विश्लेषण करना, तीसरा होता है समस्या के मूल कारणों की तलाश करना, चौथा होता है समस्या को समाधान को लागू करना, पांचवा होता है परिणामों का आकलन करना कि जो रिजल्ट आए हैं वो बेहतर हैं या नहीं। तो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की जो पहली मेथड होती है वो है हमारा समस्या की पहचान करना, आइडेंटिफिकेशन ऑफ the problem. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। प्राथमिक विद्यालय में छात्रों को प्रेरित करने के लिए टीचर को क्या रणनीति अपनानी चाहिए? भाई प्राथमिक विद्यालय कक्षा 1 से 5 तक के बच्चे हैं, वहाँ पर बच्चों को प्रेरित करना चाह रहे हैं, आप बच्चों को क्या करना चाह रहे हैं, मोटिवेट करना चाह रहे हैं, उसके लिए आप क्या स्ट्रेटजी अपनाएंगे?
व्यक्तिगत छात्रों के बीच अंकों के लिए प्रतिस्पर्धा को प्रोत्साहित करेंगे, आप कंपटीशन को बढ़ावा देंगे, ये तो कोई बात नहीं हुई। कंपटीशन से बच्चा फिर सिर्फ रेस, रेस में ही भाग, भागेगा, दौड़ेगा, एक, एक दूसरे को पीछे छोड़ने का प्रयास करेगा, अधिगम तो इसमें कहीं है ही नहीं। प्रत्येक गतिविधि के लिए, हर एक्टिविटी के लिए प्रेरक कारकों के रूप में प्रोत्साहन, पुरस्कार और दंड का उपयोग करेंगे। चलो मान लेते हैं, ठीक है। पूरी कक्षा के लिए मानक लक्ष्य निर्धारित करें और उन लक्ष्यों की उपलब्धि का आकलन करने के लिए कठोर मानदंड रखें। कठोर मानदंड की बात कौन करेगा, ये भी ऑप्शन ठीक नहीं है। यहाँ पे पुरस्कार और दंड की बात आ गई, ये भी ठीक नहीं है। बच्चों को उनकी रुचि के अकॉर्डिंग लक्ष्य निर्धारित करने में मदद करें। बिल्कुल ये बात सही है कि जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट हो, जिस फील्ड में आप जाना चाहते हैं, उसके हिसाब से बच्चों को आप क्या करें, उनका लक्ष्य निर्धारित करने में मदद करें और उसी डायरेक्शन में काम करने में उनका समर्थन भी करें। ये ऑप्शन सबसे राइट है, इसी के साथ में हम चले जाएंगे, इसी को हम लॉक कर देंगे। निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम की प्रक्रिया में सकारात्मक रूप से योगदान नहीं देता है? कौन सी चीज है जो लर्निंग के प्रोसेस में पॉजिटिव यहाँ पे नहीं है? कुपोषण, कुपोषण क्या ये योगदान नहीं देता है? बिल्कुल भाई, कुपोषण कहाँ से, अगर बच्चे को पूरी तरीके से पोषण नहीं मिल रहा है तो उसकी लर्निंग कहाँ से बेहतर हो जाएगी? समकक्षियों के साथ सहयोग करेगा तो उसके लर्निंग को जरूर बढ़ावा मिलेगा, उसकी लर्निंग प्रमोट होगी। अगर बालक अपने क्लास के बच्चों के साथ में बैठ करके सीख रहा है, पढ़ रहा है, ग्रुप में पढ़ रहा है, तो जाहिर सी बात है उसकी लर्निंग आगे बढ़ेगी। अपसारी चिंतन, मैंने अभी कहा था कि जो बालक क्रिएटिव बालक होता है उसके अंदर डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है और बच्चों को हमें यही सिखाना चाहिए कि आप एक प्रॉब्लम के कई सॉल्यूशंस ढूंढने का प्रयास करो, उसके बारे में अलग-अलग तरीके से सोचो। और डिस्कशंस भी बहुत ज़रूरी है, चर्चाएं ज़रूरी हैं, ये सभी चीज़ें ठीक हैं, लेकिन कुपोषण जो है ये सकारात्मक रूप से योगदान नहीं देता। अगर कुपोषित बच्चा है तो उसकी लर्निंग बेहतर नहीं हो सकती। Option A is the right one in this question. आगे बढ़ेंगे। प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान निम्न में से कौन सी संस्था बच्चों के समाजीकरण की प्राथमिक संस्था की भूमिका निभाती है? ये क्वेश्चन आपको पहला ही मिला था, शायद दूसरा तीसरा क्वेश्चन, जिसमें हमने बताया था कि सोशियलाइजेशन में जो प्राथमिक कारक है वो हमारा परिवार होता है, क्योंकि सभ्यता, संस्कृति, आचार विचार, ठीक है, ये सब चीज़ें बच्चा पहले परिवार से सीखता है, फिर वो अपने विद्यालय के पास जाता है। सामाजिक मीडिया हमारा द्वितीय कारक हो जाएगा, धार्मिक संस्थाएं हमारी द्वितीय कारक के अंतर्गत आ जाती हैं, परिवार हमारा प्राथमिक कारक के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी और आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने, ठीक है। क्वेश्चन कैसे रहे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्वेश्चन कहता है जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर बच्चे दूसरों का अनुकरण या दूसरे की नकल करना शुरू कर देते हैं, तो वो कौन सी अवस्था है? वह अवस्था हमारी संवेदी गामक अवस्था है। इस अवस्था में जो बच्चा होता है, जिसमें बच्चा जीरो से दो साल का होता है, यहाँ बच्चा दूसरे का अनुसरण करना, दूसरे की नकल करना शुरू कर देता है। आपके घर में भी बच्चे होंगे, उन, उनको देखिएगा, अगर वो बच्चे एक, एक साल से ऊपर के हैं तो ज़रूर आज जैसा आप कर रहे होंगे वैसा ही वो भी करना शुरू कर देते हैं। जैसा आप करेंगे, आप पूजा पाठ कर रहे हैं वो भी वैसे हाथ जोड़ेंगे, आप कोई काम कर रहे हैं वैसे भी वैसे वो भी वैसे ही करने का प्रयास करेंगे। तो यहाँ पे बच्चे के अंदर एक तो ऑब्जेक्ट परमानेंस का भी गुण आ जाता है, मैंने पहले ही बताया था वस्तु स्थायित्व का, और यहीं पे बच्चा नकल करना भी शुरू कर देता है। ऑप्शन यहाँ पे जो ए है वो राइट हो गया। ठीक है, तो ये रहे आज के हमारे तीस क्वेश्चन जो हमने आप तक शेयर किए। क्लास कैसी रही कॉमेंट करके जरूर बताइएगा एंड इसी तरीके से और भी क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। Thank you so much.